Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे National Council for Teacher Education NCTE की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, NCTE द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है वो है फ्रेंड्स आपके stenographer, assistant, lower division clerk, data entry operator post के लिए। आप इसके लिए कर सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन। और यहाँ पर फ्रेंड्स क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे इसका सिलेक्शन होगा, सभी डिटेल आपको मिल जाएंगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं इस वैकेंसी के लिए, तो फ्रेंड्स 20/8/2020 से 19/9/2020 तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे तो अप्लाई का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये रहा फ्रेंड्स इसका इंपॉर्टेंट डेट सेक्शन और इसके बाद आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको आना है, आपको फ्रेंड्स यहाँ पर दो टैब मिलेंगे, एक स्टार्ट का, एक आपका लॉगिन का। यदि आप रजिस्टर कर चुके हैं तो आप लॉगिन कर सकते हैं, पहली बार भर रहे हैं तो आप यहाँ से इसको डिक्लेयर करके स्टार्ट टैब पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इंस्ट्रक्शंस ओपन होंगे ब्राउजर से रिलेटेड, आप उनको पढ़कर इनको क्लोज कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है या रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जिसको आप कह सकते हैं वो ओपन हो गया है। सबसे पहले आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, data entry operator, LDC, assistant, आप जो भी यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद पोस्ट कोड आपका यहाँ पर आ जाएगा, आपको आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पर फिल करना है, तो पूरा नाम आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आपका मोबाइल नंबर 10 डिजिट का और आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मेल आईडी और मोबाइल नंबर ये आपके एक्टिव एंड वैलिड होने चाहिए, क्योंकि आगे की इंफॉर्मेशन आपको इन पर ही मिलती है, इसलिए यहाँ पर दोनों कंफर्म आपको डालने हैं। इसके बाद जो एक कैप्चा कोड आपको दिया गया है, कैप्चा कोड आपको फिल करना होगा और ये फिल करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से सबमिट करके अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा, आपको आपकी यूज़र आईडी मिल जाएगी और पासवर्ड आपको फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी पर और आपके मोबाइल नंबर पर पहुंच गया होगा, जो कि आप यहां पर डालकर लॉगिन कर सकते हैं। किसी कंडीशन बस अगर आपके पास मान लीजिए आपका पासवर्ड नहीं आया है तो आप यहां पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, आपकी यूज़र आईडी आप टाइप करेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे और गेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, आपको दोबारा से मेल सेंड कर दिया जाएगा आपके पासवर्ड का और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहां से इसमें लॉगिन कर पाएंगे अपने यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के थ्रू। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गो टू एप्लीकेशन फॉर्म का, आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। दोबारा से आपके सामने यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस ओपन होंगे, आप इनको फिल करके या फिर पढ़कर क्लोज कर सकते हैं। क्लोज करने के बाद अब आपका जो ये फॉर्म है ये आपका ओपन हो जाएगा और आपको कुछ बेसिक स्टेप यहाँ पर फॉलो करने होंगे, जो कि आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इन चार स्टेप में आप इस फॉर्म को कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सेंटर चॉइस करना है, आप कहाँ पर सेंटर लेना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर स्क्रॉल कर रहा हूँ आपके सामने, आप यहाँ पर सेंटर्स की लिस्ट देख सकते हैं।
आपके अकॉर्डिंग जो भी आप सेंटर यहाँ पर लेना चाहें वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स तीनों ही सेंटर्स को चूज करना ज़रूरी है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आप यहाँ सेंटर लेना चाहेंगे वो आप यहाँ पर ले पाएंगे। तो अपना सेंटर यहाँ पर लेने के बाद फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ मिलता है, वो है आपके सेलेक्टेड कैटेगरी का। तो आपकी जो भी कैटेगरी है, जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, ओबीसी है ओबीसी सेलेक्ट कीजिए, एससी या एसटी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका जेंडर क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। आपकी डीओबी क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे और आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद आपका जो एज है ये काउंट होकर 19/9/2020 को यहाँ पर आ जाएगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। आपके टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको स्क्राइब चाहिए नहीं चाहिए वो आप यहाँ बता सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो यस करके आपके डेट ऑफ ज्वाइनिंग और रिटायरमेंट की डेट आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो यस कर सकते हैं, आपके डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप बताएंगे, नहीं तो नो करेंगे। अगर आप जम्मू एंड कश्मीर के निवासी थे इस टाइम के दौरान तो आप यस या नो कर सकते हैं। NCTE के एम्प्लॉई हैं आप पहले से ही तो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप यहां पर बता सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आपको फिल करनी है। इसके बाद आप इसको सेव करेंगे तो डाटा आपकी सक्सेसफुली सेव हो जाएगी। इसके बाद आपकी पर्सनल डिटेल सेक्शन है, तो आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर देना है और ध्यान रखिएगा कैपिटल लेटर्स ही आपको यहाँ पर यूज करने हैं। इसके बाद अपना मदर नेम आप दीजिए। इसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस क्या है वो आप देंगे, आपकी नेशनलिटी देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका एड्रेस क्या है, तो पहली लाइन लिखना एड्रेस का ज़रूरी है। इसके बाद आपकी कंट्री, आपका स्टेट, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपकी सिटी कौन सी है वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपका पिन कोड क्या है वो आप यहाँ फिल करेंगे। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है आप यस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है आप मैनुअल एंट्री कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है आपका एड्रेस सेम है या अलग अलग है, आप उसके अकॉर्डिंग एंट्री कीजिए और इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए, डाटा आपकी सक्सेसफुली सेव हो जाएगी। तीसरा ऑप्शन आपके क्वालिफिकेशन का रहेगा। अब ये जो सेक्शन है इसमें आपकी जो पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको डिटेल्स फिल करनी होंगी। सबसे पहले टेंथ आपको डिटेल फिल करना जरूरी है। आपके बोर्ड का नाम आप यहाँ फिल करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग आपका कब का रहा है वो आप ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करेंगे। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में फ्रेंड्स आपके पास कौन कौन सी सब्जेक्ट्स हैं तो आप यहाँ पर इस तरह से अपने सब्जेक्ट्स की एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आपकी मार्क्स परसेंटेज की एंट्री आपको करनी है। आपको पूरी सब्जेक्ट लिखनी है सारी। अगर आप सिर्फ टेंथ के लिए बात करें तो आप यहाँ पर ऑल जनरल सब्जेक्ट भी लिख सकते हैं, क्योंकि टेंथ में कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं होती है। आप दोनों तरीके से जैसे भी लिखेंगे लिख सकते हैं। इसके बाद ट्वेल्थ की डिटेल है, सेम आपका बोर्ड का नाम है, आपका ईयर ऑफ पासिंग कब का रहा है तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट करेंगे, अपनी ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करेंगे। आपका सेम आपके पास सब्जेक्ट कौन कौन सी रही है तो वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको अपनी सब्जेक्ट्स की एंट्री करनी होगी। इसके बाद आपका परसेंटेज आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स अगर ग्रेजुएट डिग्री आपसे मांगी गई है तो आप बैचलर डिग्री सेलेक्ट करेंगे, किसमें बैचलर डिग्री आपने की है, ईयर ऑफ पासिंग आपका क्या है, परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है, ये आपको देना है। अगर आपने मास्टर डिग्री की हुई है तो मास्टर डिग्री की डिटेल आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है, डिग्री का नाम, specialisation, year of passing, percentage of marks. इसके बाद वर्क एक्सपीरियंस डिटेल है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स जैसे जिस पोस्ट को हमने सेलेक्ट किया है उसमें आपसे टाइपिंग मांगी गई है तो इंग्लिश या हिंदी में आपके पास टाइपिंग होनी चाहिए, आप यहाँ पर यस करेंगे। आपको कंप्यूटर पर काम करने की नॉलेज है या नहीं है आप वो बताएंगे। आपका जो स्किल टेस्ट नॉर्म है आप ओनली कंप्यूटर पर ही रखते हैं या नहीं रखते हैं, आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। स्किल टेस्ट लैंग्वेज आप इंग्लिश या हिंदी कौन सी लेंगे वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इन डिटेल्स को आप यस करेंगे, अपने यहाँ पर स्किल टेस्ट को सेलेक्ट करेंगे। अब है बात एक्सपीरियंस की। अगर मान लीजिए किसी पोस्ट में एक्सपीरियंस मांगा है, आप देना चाहते हैं दे सकते हैं। कहीं पर आपको डिजायरेबल में मांगा है, आपके पास अवेलेबल है एक्सपीरियंस, तो आप प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपने डेजिग्नेशन का नाम, मतलब किस पोस्ट पर आप काम करते थे, किस ऑर्गेनाइजेशन में करते थे, टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वो कौन सा है, कब से कब तक आपने काम किया, ये बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट है, इसको ब्लैंक छोड़िए और सीधे सेवन नेक्स्ट कीजिए। इसके बाद आपकी जो डाटा है वो सक्सेसफुली सेव हो जाएगी। इसके बाद आपके यहाँ पर देखिए फीस की जो आपकी यहाँ आपके यहाँ पर कॉस्ट है वो आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, आपका सिग्नेचर आपको अपलोड करना है, आपकी फोटो अपलोड करनी है। कास्ट सर्टिफिकेट आप जेपीजी, पीडीएफ किसी भी फॉर्मेट में एक एमबी तक अपलोड कर सकते हैं। सिग्नेचर की बात करें तो फ्रेंड्स ये सौ के भी रहेगा, फोटो की बात करें तो ये भी सौ के भी रहेगा, जो आप जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पर जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आप यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद यहाँ से एग्री कर कर प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप प्रीव्यू चेक नहीं करते हैं तो फ्रेंड्स उसके बाद आप कोई गलती कर देते हैं और अपना पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट कर देते हैं और आप उसके बाद जब इसको सबमिट कर देंगे तो आप उसमें कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। इसलिए पेमेंट करने से पहले या फिर सबमिट करने से पहले एक बार अपनी डिटेल को चेक कर लें, कोई भी गलती है आप उसको एडिट कर लें, नहीं तो इसको यहाँ से सबमिट कर दें। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अब कंप्लीट करना होगा अपना पेमेंट, और पेमेंट करने के लिए आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग कोई भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। तीन ऑप्शन का ही आप यूज करें, debit card, credit card, net net banking. और इसके बाद अपनी कार्ड की डिटेल को यहाँ फिल करके मेक पेमेंट करें। जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहां पर देखेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो चुका है सक्सेसफुली। आप इसको यहां से क्लोज करेंगे और इसके बाद जो ये प्रिंट का ऑप्शन है यहां से अपना फाइनल प्रिंट आउट आप निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स यहां पर जो भी ये प्रोसेस थी इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं NCTE के वेरियस पोस्ट के लिए, इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उन्नीस नौ दो हज़ार बीस तक अप्लाई कर सकते हैं और बाकी की जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम के लिंक पर। तो फ्रेंड्स ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल और लगातार अपडेट के लिए फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू जॉब रिक्रूटमेंट के साथ। ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.